Good morning to all of you. चलिए स्वागत है सभी का। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिससे आपके बैंक एग्ज़ाम में रिलेटेड क्या, चाहे वो क्लर्क का हो, पीओ का हो या फिर किसी स्पेशलिस्ट ऑफिसर का हो, तो उसमें एक फ़िक्स एक क्वेश्चन जो है वो इससे आता ही आता है। आज हम पढ़ेंगे Probability के बारे में, ठीक है। तो Probability से रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन मिलता ही है और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को एग्जाम में छोड़ देते हैं क्योंकि कभी पढ़ा नहीं होता। हालांकि अगर करने के बाद, अभी आप आज सीखने के बाद आप खुद मानोगे कि क्या है, मुश्किल से दो या चार सेकंड का समय लगता है और आप आसानी से क्या है इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ये छोड़ने वाले क्वेश्चन होते ही नहीं है। अब देखिए, Probability के पहले जनरल बात कर रहे थे। Probability का मतलब क्या होता है, साधारण भाषा में अगर बात करें तो इसका मतलब क्या होता है, संभावना, ठीक है। संभावना यानी कि किसी भी चीज़ के, किसी भी घटना के होने के कितने चांसेस हैं, ठीक है, कितने चांस हैं किसी घटना के होने का, तो उसको क्या कहते हैं, Probability कहते हैं, संभावना। अब देखिए, आपके बैंक एग्जाम में तीन तरीके के क्वेश्चन आते हैं मेनली Probability से रिलेटेड। या तो वो आपको बॉल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे आपने देखा भी होगा क्वेश्चन कि आपको दे दिया जाता है कि एक कोई भी थैला है, उसके अंदर क्या है, कुछ रेड ब्लू ग्रीन, ठीक है, आपको दे दिया कि उसके अंदर कुछ रेड बॉल हैं, ब्लू बॉल्स हैं, या फिर आपको दे दिया ग्रीन बॉल्स हैं, ठीक है, संख्या वो आपको दे देता है। फिर आपको कहा जाता है कि इनमें से किसी भी आप रैंडम चूज़ करनी है आपको दो बॉल, ठीक है। अब फिर आपसे वो क्वेश्चन क्या पूछता है कि क्या चांसेस है, व्हाट इज़ Probability. Probability क्या है कि उनमें से दो जो आपने निकाली है वो रेड हो या वो ब्लू हो या फिर वो ग्रीन हो या फिर एक रेड या एक ग्रीन हो, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है। सेकंड टाइप का क्वेश्चन जो आता है वो पूछता है आपको कार्ड से रिलेटेड। कार्ड से मतलब क्या है यहाँ पे, प्लेइंग Cards का, प्लेइंग Cards का, ताश के पत्ते की बात चल रही है यहाँ पे। तो आपको नॉर्मल इसके बारे में जानकारी पता होनी चाहिए। तो नॉर्मल अगर मैं बात करूँ तो आपको पता है कि ताश के अंदर कितने पत्ते होते हैं, 52, है ना। उनमें से 26 क्या होते हैं, ब्लैक होते हैं, और 26 ही क्या होते हैं, रेड होते हैं। ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा कुछ कॉमन जानकारी जो आपको होनी चाहिए क्या, जैसे कि अगर मैं बात करूँ किंग की, अगर मैं आपसे पूछूँ कि एक ताश के पत्तों में बावन जो पत्ते होते हैं उसमें से किंग कितने होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कितने होते हैं, फोर, टू ब्लैक और टू रेड, ठीक है। अब ऐसे ही अगर मैं पूछूँ क्वीन, तो वो भी कितनी होती है, फोर होती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। थर्ड टाइप का क्वेश्चन आता है डाइस से रिलेटेड। डाइस आप सबको पता होगा, डाइस हिंदी में जिसको बोलते हैं पासा, सुना होगा नाम। यानी कि इसमें क्या होता है, इस प्रकार से एक डाइस होती है, ठीक है, हेक्सागोनल शेप में होती है, उसके छः साइड होती है, एक ये होगी, एक जैसे जस्ट क्या है इसके अपोजिट दो, तीन, चार, पाँच और छः, सब पे क्या होता है एक से लेके छः तक क्या लगे होते हैं, नंबर्स लगे होते हैं, ठीक है। अब वो आपसे पूछ लेता है कि एक व्यक्ति है जिसके हाथ में दो डाइस है, तो आपको पूछ लेगा कि क्या संभावना है कि उसके हाथ में अभी जो डाइस है उसके जो दोनों डाइस है उसका टोटल पाँच हो, छः हो, चार हो, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड तो ये तीनों टाइप के क्वेश्चन जो है वो आज हम करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इसके बारे में क्या है, हमें कुछ जनरल जानकारी होनी चाहिए, कुछ कंसेप्ट्स जो हैं इससे रिलेटेड उनकी बात करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैं आपके लिए कंटेनर लेके आया हूँ जिसके अंदर रंग बिरंगी आपको बॉल्स दिखाई दे रही होगी। अब देखिए आपके क्वेश्चंस जो आते हैं वो दो तरीके के आते हैं। एक तो आते हैं रिप्लेसमेंट के, रिप्लेसमेंट से रिलेटेड, एक आते हैं विदाउट रिप्लेसमेंट। विदाउट रिप्लेसमेंट। अब देखिए फ़र्क क्या है, रिप्लेसमेंट का मतलब क्या हो गया, अगर मैं आपको बोलूँ कि ये जो कंटेनर है इसके अंदर कुछ रेड, ब्लू और ग्रीन एंड येलो बॉल्स हैं, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको इसमें से कोई भी दो बॉल्स निकालनी है, ठीक है, दो बॉल्स निकालनी है, अगर आपको मैं ये बोलूँ कि आपको वापस इन्हीं दो बॉल्स को इसके अंदर डालना है, तब तो ये क्या हो जाएगा, रिप्लेसमेंट वाला केस। लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आता नहीं है क्योंकि ये बहुत ईजी है, है ना। क्योंकि इसमें क्या होता है, जो टोटल नंबर ऑफ बॉल्स है वो सेम रहती है हर कंडीशन में इस कंटेनर के अंदर, ठीक है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछते नहीं है क्योंकि ये बहुत ही ईजी कैलकुलेशन हो जाती है, वो थोड़ा सा घुमा के पूछते हैं। एक होता है विदाउट रिप्लेसमेंट का। विदाउट रिप्लेसमेंट का मतलब क्या है कि इस ये जो कंटेनर है इसके अंदर जो बॉल्स रखी गई, अगर मैं आपको बोलूँ कि आपने दो बॉल्स निकाली पहली बार में, तो मान लीजिए यहाँ पे टोटल बारह बॉल हैं, अब आपने बारह में से दो निकाल ली तो क्या पीछे कितनी रह गई, दस। अगर मैं बोलूँ कि आपको फिर से दो बॉल निकालनी है तो अब इसके अंदर कितनी रह जाएगी टोटल, पहले तो बारह था टोटल सैम्पल स्पेस, अब क्या रह जाएगा टेन, तो आपको दस में से दो निकालनी है, कितनी रह जाएगी आठ। तो अगर आपको एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन दिया हो जिसके अंदर रिप्लेसमेंट या विदाउट रिप्लेसमेंट की कोई चर्चा नहीं की गई हो, तो आपको यही मान के चलना है कि वो क्वेश्चन किससे रिलेटेड है, विदाउट रिप्लेसमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक चीज़ होती है कि Probability जो होती है उसकी रेंज क्या होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें पता होना चाहिए कि Probability जो है उसकी रेंज क्या होनी चाहिए। तो रेंज इसकी होती है ज़ीरो टू वन, ज़ीरो से लेके वन के बीच में। अब देखिए दो चीज़ होती है, एक तो होता है अगर मैं आपको बोलूँ दो केस होते हैं, एक तो होती है सर्टेन केस। अब सर्टेन का मतलब क्या है, जिसकी पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है। जैसे अगर मैं आपको बोलूँ कि जनवरी जो मंथ है उसके अंदर थर्टी वन डेज होंगे नेक्स्ट ईयर जो आएगी, तो ये तो फिक्स है थर्टी वन ही होंगे, तो ये क्या हो जाएगी, ये सर्टेन केस है, यानी कि इसकी पॉसिबिलिटी कितनी है, हंड्रेड परसेंट है। अगर मैं आपको बोलूँ सेकंड जो टर्म होती है वो होती है अनसर्टेन कंडीशन। अब अनसर्टेन कंडीशन में क्या होगा, अगर मैं आपको बोलूँ कि इस बार जो फरवरी आने वाली है 2022 के अंदर, उसके अंदर डेज़ कितने होंगे, मैं ये कह दूँ कि फरवरी के अंदर थर्टी डेज़ होंगे, तो क्या ये पॉसिबल है क्या? किसी भी कंडीशन में पॉसिबल नहीं है ना, तो इसकी पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, जीरो। तो ये ध्यान रखना है हमें कि पॉसिबिलिटी की रेंज कितनी होती है, जीरो टू वन के बीच में होती है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। बस इससे रिलेटेड बाकी और कोई बात होगी तो मैं आगे आपको बता दूंगा। इसके अलावा एक चीज़ और देख लीजिए कि यहाँ पे दो चीज़ दी होगी। जैसे अगर मैं आपको बोलता हूँ कि आपने इसमें से रैंडमली कोई टू बॉल चूज़ की, अब मैं ये आपको बोलूँ कि what is the probability that one is red and second is blue, यानी कि एक लाल है और सेकंड ब्लू है। यहाँ मैंने एंड वर्ड का यूज़ किया है, तो ध्यान रखना जहाँ भी एंड वर्ड का यूज़ होगा उसका मतलब क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन, यानी कि आपको क्या करना है वहाँ पे मल्टीप्लाई करना है उनके बीच में। कैसे करना है वो अभी हम आगे बात करेंगे, जब क्वेश्चंस करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। बस अभी आपको इतना ध्यान में रखना है, जहाँ एंड आ गया वहाँ पे आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अगर एंड की जगह और वर्ड आता है तो वहाँ पे उसका मतलब क्या होगा, प्लस, यानी कि आपको उसको जोड़ना है। जैसे अगर मैं आपको बोल देता हूँ कि what is the probability that one is red and और वन इज़ ब्लू, यानी कि और वर्ड अगर मैंने यूज़ कर लिया तो वहाँ पे आपको क्या करना है, उनके बीच प्लस करना है। तो बस ये कुछ जनरल इससे रिलेटेड टर्म्स हैं, बहुत ईजी आसानी से आपको ध्यान में रह जाएगी। चलिए अब क्वेश्चंस पे चलते हैं, एक एक करके क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे सामने आया है वो है, देखिए a bag contains four red, five green and three yellow balls, यानी कि कोई भी एक बैग है, मान लीजिए यही बैग है, ठीक है, तो इसके अंदर क्या है देखिए four red, five green and three yellow balls है, ये उसने बोल दिया। अब क्वेश्चंस देखिए क्या पूछा है, if two balls are drawn at random what is the probability that both are red, यानी यहाँ से आप, आपको यहाँ से क्या पूछ रहा है कि Probability बताइए कि आपने जो दोनों निकाली है वो दोनों ही क्या हो, रेड हो, आपको ये बताना है। तो देखिए सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए टोटल बॉल्स कितनी है। मान लीजिए ये कोई कंटेनर है तो इसके अंदर टोटल बॉल्स की बात करूँ मैं तो क्या होगी, चार आपकी रेड होगी प्लस फाइव आपकी ग्रीन होगी और थ्री होगी आपकी येलो, ठीक है। तो टोटल कितनी होगी, पाँच और तीन आठ और चार बारह, तो टोटल हमारा जो सैम्पल स्पेस है वो कितना हो गया, ट्वेल्व। अब बारह में से आपको क्या पूछा है, सिर्फ रेड का पूछा है। तो देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है, अब जैसे रेड की बात करेंगे तो रेड है कितनी, सबसे पहले तो फोर, है ना। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है, फोर सी टू अपॉन में आ जाएगा ये जो टोटल आपका सैंपल स्पेस है ट्वेल्व सी टू। अब ये देखिए इसका फॉर्मूला है। अब इस फोर का मतलब तो क्या हो गया, जिससे रिलेटेड आपको पूछा है, जैसे कि रेड का पूछा है तो चार क्या है यहाँ पे, रेड बॉल्स है टोटल। सी टू यहाँ पे ये टू किसको शो कर रहा है, टू शो कर रहा है कि आपने कितनी बॉल निकाली है, टू बॉल्स, ठीक है, आपने दो बॉल्स निकाली है, ये उसको शो कर रहा है। अब सेम ऐसे ही टोटल, ये तो चार निकाल, ये तो चार की बात हो रही है, लेकिन टोटल अगर देखा जाए तो कितनी है, ट्वेल्व। और सी टू मतलब क्या आपने टोटल में से ही तो निकाली है वो जो दो निकाली है, तो यहाँ भी दो का मतलब क्या रहता है, यानी कि आपने बारह में से दो बॉल निकाली है। तो देखिए बहुत ही इजी है, दोनों मेथड से हम करेंगे, फॉर्मूला और बिना फॉर्मूला के मेथड से, जनरल लॉजिक के हिसाब से। तो देखिए इसको एक बार मैं इरेज कर देता हूँ। देखिए क्वेश्चन में अब हमें निकालना है रेड का, तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, फोर सी टू अपन में लिखेंगे ट्वेल्व सी टू, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिए बारह में से निकाला है तो चार, फर्स्ट में क्या थी चार, फिर एक निकाली तो कितनी बच गई तीन, तो चार गुणा में तीन। अब फोर सी टू का मतलब क्या हो गया, यानी कि आप इस चार को घटते क्रम में दो बार लिखना, आपको ये ध्यान रखिए। दो बॉल्स निकालिए ना तो चार गुणे में तीन हो गया, बटा में क्या आ जाएगा इसके अपन में आएगा ट्वेल्व। अब देखिए इसका अगर फॉर्मूले के बेस से करें तो इसके बाद आपको यहाँ पे क्या है वन बाई टू भी लिखना है। इस सी टू का मतलब क्या है वन बाई टू, यानी कि पहली बार चार निकाला आपने फर्स्ट हो गया, सेकंड टाइम क्या है तीन निकाला आपने कितनी सेकंड टाइम पे, तो ये वन बाई टू हो गया। अब लिखना है टोटल ट्वेल्व मल्टीप्लाई करना है आपको इलेवन से, यानी कि टोटल पहले क्या थी बारह, फिर एक निकाल ली तो कितनी बच गई ग्यारह, फिर इसके अपन में भी क्या है वन बाई टू लिखना है क्योंकि एक करके एक एक करके निकाली है, पहले बारह थी फिर सेकंड टाइम कितनी बच गई ग्यारह। अब देखिए इनको काट दीजिए, इसको इससे काट दीजिए, चार को इससे काट दीजिए, चार तिया बारह, तीन से तीन को इसको काट दो तो क्या बच गया वन बाई इलेवन। ये क्या हो गया आपका आंसर, वन बाई इलेवन क्या हो गया आपका आंसर। देखिए इनमें से कौन सा है, इनमें से कोई नहीं है, तो यहाँ कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फाइव नोटा वाला जो है नन ऑफ द अबव वो सही हो जाएगा। अब देखिए ये तो थी फॉर्मूला बेस्ड, अगर इसी क्वेश्चन को हम करें विदाउट फॉर्मूला, बिनी बिना किसी फॉर्मूले के लॉजिक बेस पे करें तो देखिए क्या होगा। आपके पास स्टार्टिंग में कितनी थी, चार बॉल थी, रेड चार थी, उस कंडीशन में टोटल कितनी थी बारह। अब आपने क्या किया, यहाँ पे देखिए एक चीज़ लिखी हुई है Probability that both are red, यहाँ पे तो चलो दोनों रेड की, यहाँ पे एंड और और कोई नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमें क्या है गुणा ही करना है। अगर आपको और दे दिया जाता तब क्या करना है, प्लस करना है। अब देखिए चार थी, चार रेड थी उस टाइम हमारे पास टोटल कितनी थी बारह। अब आपने इसमें से एक निकाल ली तो सेकंड टाइम कितनी बच गई, तीन रेड बॉल बच गई, रेड का ही तो निकालना है हमें, और टोटल कितनी बच गई ग्यारह। अब इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, देखिए क्या हो गया, चार तीन बारह, तीन तीन निकल गया तो क्या बच गया वन बाई इलेवन, ये आपका आ गया आंसर।
ठीक है, बहुत ईजी है, समझ में आ गया होगा आसानी से। तो बस इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इसमें थोड़ा बहुत चेंज वो कर देते हैं, बाकी कोई ज़्यादा चेंज नहीं होता। अब देखिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। इसी टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन हम करेंगे आज, तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि कैसे इसका आंसर हम निकाल सकते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन, सेम बॉल्स हैं, कंटेनर सेम है, सेम बॉल्स हैं। देखिए bag contains four red, five green and three yellow balls, ball same है। इफ़ यानी कि टोटल बॉल्स कितनी हो जाएगी हमारे पास, बारह, वही सेम। फिर देखिए if three balls are drawn at random what is the probability that at least, यहाँ पे देखिए एक वर्ड यूज़ किया गया at least one is green, यानी कि आपसे पूछा गया है कि आपको ये बताना है कि क्या Probability है कि इनमें से कम से कम एक जो है वो क्या है, ग्रीन है। ठीक है, आपको ये बताना है कि इनमें से एक जो है वो क्या है, ग्रीन है। तो देखिए इसके क्या-क्या केसेस हो सकते हैं। सबसे पहले तो हम देखिए पॉसिबिलिटी की बात करते हैं। इस क्वेश्चन को मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा, दोनों तरीके में देखिए बहुत इजी भी निकाल सकते हैं। पहले मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। मान लीजिए हम क्या करते हैं, हमने क्या निकाली, तीन बॉल्स निकाली। फर्स्ट टाइम हमने तीन बॉल्स निकाली। अब देखिए मान लेते हैं हम कि ये वाली जो बॉल है हमारी फर्स्ट, ये ग्रीन है। फर्स्ट टाइम सिर्फ एटलीस्ट वन का कहा है ना, तो हो सकता है बाकी दो जो हो वो ग्रीन हो और नहीं भी हो, दोनों ही चांसेस हो सकते हैं। मान लेते हैं कि ये तो ग्रीन है, बाकी जो बच गई ये रेड भी हो सकती है और येलो भी हो सकती है, ये भी रेड भी हो सकती है और येलो भी। एक केस तो हमारा ये हो गया। सेकंड टाइम क्या हो सकता है, या फिर ये हो सकता है कि हमने जो निकाली उनमें से दो ग्रीन हो, एक रेड या येलो हो, या एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि तीनों की तीनों बॉल क्या हो, ग्रीन हो। अब उसने क्या बोला, एटलीस्ट वन बोला है, यानी कि कम से कम एक बॉल तो ग्रीन है। अब वो सभी भी हो सकती है, दो भी हो सकती है, इसका हमें कोई पता नहीं है। ठीक है, तो हमें इसका कैलकुलेशन करनी है। सबसे पहले देखिए इतना झंझट करने से की बजाय हम क्या करते हैं, इससे इसमें शॉर्ट ट्रिक एक यूज़ करते हैं। वो क्या, देखिए आपसे क्या पूछा है, at least one is green, आपको सिर्फ ग्रीन का निकालना है। मैंने एक आपको चीज़ बताई थी कि टोटल Probability कितनी होती है, वन, जीरो से वन के बीच में ही होती है टोटल। अब आप इसको छोड़ दीजिए, इस ग्रीन वाली को छोड़ के बाकी दोनों को निकाल लो, बाकी दोनों को निकाल लो तो हमारा आंसर आ जाएगा, हम उसको एक में से घटा देंगे। देखिए कैसे, अब देखिए टोटल बॉल कितनी निकाल रहे हैं, तीन, है ना। तो हम क्या करते हैं, अब देखिए रेड और येलो वाली को जोड़ लो आप, तो चार प्लस तीन कितनी होगी, सात, रेड और येलो वाली सात होगी। अब देखिए सात होगी तो हम क्या करते हैं, सात में से निकालनी है तीन बॉल, तो सेवन सी थ्री। समझ में आ गया ये सी टू सी थ्री कैसे आया, क्योंकि तीन बॉल निकालनी है। टोटल सैंपल हमारे पास कितने हैं, ट्वेल्व, तो ये हो गया ट्वेल्व सी थ्री। ठीक है, अब देखिए क्या होगा, इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा सेवन मल्टीप्लाई सिक्स और फाइव। अब देखिए यहाँ पे फॉर्मूला बेस पे अगर हम करते तो इसके बटे में क्या लिखते, वन टू थ्री, अभी मैंने आपको बताया था। फिर इस ट्वेल्व के नीचे भी क्या लिखते, वन टू और थ्री, फिर ये आपस में कट जाते। तो इससे अच्छा है ना कि अपने लिखे ही ना। अगर ये डिफरेंट हो, मान लीजिए आपसे कहा जाए कि दो रेड है तीन ब्लू है, उस केस में क्या है, मैं अलग अलग लिखते हैं इसको। अब लिखो नहीं लिखो कोई मतलब नहीं है। अब देखिए फिर नीचे क्या लिखेंगे, twelve multiply by eleven and ten. अब इसको काट दीजिए, देखिए छः दो बारह पाँच दो, कितना बच गया हमारे पास, बच गया सेवन अपॉन दो दूनी चार और ग्यारह चौवालीस, सेवन बाई फोर्टी फोर ये आ गया, ठीक है। अब ये आ गया, इसको क्या करना है अब ये ध्यान रखना ये आंसर नहीं आया है हमारा। अब इसको कहीं अभी चलो ये तो शुक्र है कि इनमें कोई ऑप्शन है नहीं, अगर ऑप्शन होता तो कई बच्चे जल्दबाजी में क्या इसको टिक कर देते हैं, क्योंकि हमने निकाला कुछ और है और पूछा कुछ और है। तो इसको हम क्या करेंगे, वन में से माइनस कर देंगे, वन में से माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए फोर्टी फोर कॉमन आ गया, बच गया कितना, फोर्टी फोर में से आप घटा दीजिए सेवन, तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, आंसर हमारा आ जाएगा thirty seven upon forty four. ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। ये जो दिख रहा है आपको सी वाला, थर्ड वाला आंसर जो है सही हो जाएगा। एक तो देखिए इसको करने का तरीका ये है, इजी तरीका है और इसी से करोगे तो ही क्या आपको टाइम कम लगेगा। सेकंड क्या होता देखिए, हम क्या करते, ये जो मैंने अभी बात की ये तीनों केस निकालते अपने एक एक करके। कैसे, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। तीनों केस निकालते। फर्स्ट केस में हमारे पास क्या दिया गया है यहाँ पे देखिए कि एक ग्रीन है, बाकी दोनों क्या है, रेड या येलो हो सकती है, यही है ना अपने पास स्टार्टिंग में। तो हमारे पास टोटल देखिए ग्रीन कितनी है, पाँच है ना। तो हमने मान लिया कि या तो एक तो आ गया फाइव बाई ट्वेल्व, एक तो ये हो गया। अब इसके बाद देखिए फिर क्या होगा, सेकंड हमें क्या दिया गया है, एक तो ये होगी, अब दो और कौन सी हो सकती है, रेड या येलो, तो इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए टोटल वो कितनी है, सात है ना, चार और तीन सात, तो इसको हम लिख देंगे seven multiply six upon one by two. अब ये वन बाई टू कैसे आया, क्योंकि सेवन सी टू लिखेंगे उस कंडीशन में हमें लिखना पड़ता है नीचे, वही है ये, ठीक है। अब यहाँ पे फाइव में लिखो नहीं लिखो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि क्या लिखते फाइव में नीचे एक ही तो लिखते, अब उसको लिखो नहीं लिखो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बटा में क्या आ जाएगा देखिए, इसके अपॉन में आ जाएगा टोटल कितने थे हमारे पास, एक तो ये बारह है, ये बारह भी क्या है, इसको भी आप यहाँ से हटा के यहीं लिख दो चाहे, बारह। अब ये बारह बाद में कितनी रहेगी, ये दो जब निकालेंगे तो ग्यारह और दस, और नीचे क्या आ जाएगा यहाँ पे वन टू एंड थ्री। ये पता चल गया कैसे आया, क्योंकि तीन बार निकाला है ना इसलिए। अब देखिए वन बाई टू से ये वन बाई टू गया, इसको काट दीजिए पूरे को, तीन से इसको काटेंगे क्या आ गया चार। अब और पाँच से ये गया दो, और कुछ कट रहा है, इस दो से ये काट दो, कितना बच गया तीन। तो ऊपर तो बच गया हमारे पास ट्वेंटी वन अपॉन में फोर्टी फोर, एक तो ये बच गया हमारे पास, ठीक है, ट्वेंटी वन और फोर्टी फोर। अब देखिए इसको अपने लिख लेते हैं एक तरफ, ये आ गया आपका twenty one by forty four, ठीक है। अब इसको इरेज कर रहा हूँ मैं एक बार, सेकंड निकालते हैं। सेकंड जो केस है हमारे पास वो क्या है, देखिए ये वाला। इस कंडीशन में क्या है कि आपके पास दो ग्रीन है, एक रेड और येलो है। तो दो ग्रीन है उस कंडीशन में हमारा क्या हो जाएगा, फाइव इंटू फोर है ना, five into five C two हो जाएगा, फाइव इंटू फोर, और यहाँ हो जाएगा बारह गुणा में ग्यारह, ठीक है। सेकंड देखिए अब क्या होगा, नेक्स्ट अगर बात करें तो एक क्या होगी, रेड या येलो होगी, और टोटल हमारे पास कितनी है सात, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सेवन बाई टेन। टेन पता चल गया कैसे होगा, क्योंकि देखिए सेवन बाई वन भी लिख सकते थे, फिर आपने क्या करते हैं अपॉन में टेन बाई वन लिखते, इससे वन का तो कोई इशू ही नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे क्या हमने डायरेक्ट टेन लिख दिया। अब देखिए इसको, और यहाँ पे इसके बटे में और क्या आ जाएगा, यहाँ पे वन बाई टू भी आपको लिखना था, एक मिनट, फाइव बाई फोर है, फाइव सी टू है, तो यहाँ वन बाई टू यहाँ भी तो लिखेंगे। यहाँ पे आ गया सेवन बाई वन, मैं डिटेल में लिख देता हूँ, इजी समझ में आ जाएगा आपको। यहाँ पे आ गया वही बारह ग्यारह दस और वन टू एंड थ्री। अब इसको सॉल्व कर लो, ये आ गया। अब देखिए तीन चार बारह, चार से चार कट गया, पाँच से ये दो है ना, तो कितना आ गया, ये हमारे पास आ गया सेकंड निकल के seven by twelve twenty two है ना, seven by twenty two. Second case से ये आ गया, तो इसको भी हम क्या करते हैं यहाँ पे लिख लेते हैं। लास्ट में क्या करना है, इन तीनों को जोड़ेंगे, सेवन बाई ट्वेंटी टू आ गया, इसको मैं लिख लेता हूँ, इसको हटा देता हूँ, एक बार हटा रहा हूँ मैं। यहाँ पे हमने प्लस करके लिख लिया सेवन बाई ट्वेंटी टू, दो केस आ गया हमारे पास। अब तीसरा बचा है, देखिए तीसरे में क्या आएगा, तीसरा केस क्या है हमारे पास, देखिए तीसरा केस हमारे पास ये है कि अगर तीनों ही ग्रीन निकलती, तीनों ही ग्रीन निकलती तो उस केस में क्या हो जाता हमारा five C three upon twelve C three, यही तो होता। तो हम क्या लिखते पाँच गुणा चार गुणा तीन और बटा में यहाँ पे वन टू थ्री लिखो चाहे नहीं लिखो, क्योंकि इसके यहाँ भी तो लिखोगे आप बारह ग्यारह दस के बाद यहाँ भी तो लिखोगे वन टू थ्री है ना, तो इस ये कट ही जाता, तो इसको नहीं लिखो तो भी कोई इश्यू नहीं है, है ना। तो मैं इसको हटा देता हूँ, ईजी थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन इजी समझ में आ जाएगी।
तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट यहाँ लिख देते हैं बारह, ग्यारह और दस। ठीक है, अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए, चार तीन बारह, तीन से तीन, पाँच दो दस, तो यहाँ हमारे पास कितना आ गया, वन बाई ट्वेंटी टू, ये आ गया हमारे पास थर्ड। अब देखिए इसको सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व करोगे तब भी आपका आंसर वही आएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया, फोर्टी फोर आ गया हमारा एलसीएम आ गया। अब क्या बच गया देखिए ऊपर ट्वेंटी वन प्लस, अगर इसको निकालेंगे तो कितना बच गया, टू फोर फोर्टीन आ जाएगा, प्लस वन टू, ये यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, दो आ जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए इन सबको जोड़ दीजिए, कितना आ गया, चौदह और इक्कीस पैंतीस और दो सैंतीस, सैंतीस अपॉन चौवालीस, thirty seven upon forty four. तो यही तो अपना आंसर था, ये देखिए इसे यही तो निकाला था हमने पहले भी। तो इस मेथड से भी, मेथड दोनों ही सही है, आप गलत नहीं कह सकते किसी को भी, लेकिन ये क्या है थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है। अगर आप दस बारह क्वेश्चन इस टाइप के कर लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन कैसे करना है। अब इतना ज़्यादा झमेला किया उससे अच्छा तो ये इजी था ना हमारे पास जो हमने पहले किया था, तो इसको आसानी से इस प्रकार से कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपको कह रहा है कि ए बैग कंटेन सेम है, देखिए four red five green and three yellow. मैं ये बार बार सेम रख रहा हूँ, चेंज भी हो सकते हैं क्वेश्चन में, वो कोई इश्यू नहीं है क्योंकि आप उसी के उसी के अकॉर्डिंग कर सकते हैं जैसा आपसे पूछा जाए। अब देखिए क्या कहा गया है, इफ़ थ्री बॉल्स, यहाँ पे कितनी बॉल निकाल रहे हैं हम, तीन। If three balls are drawn at random what is the probability that either all red और यहाँ पे देखिए और वर्ड लग गया, इसका मतलब क्या करना है हमें, प्लस करना है, और येलो। आपको कहा गया है कि तीन बॉल निकालनी है, आपको Probability बतानी है कि कितने चांसेस है कि वो तीनों ही या तो रेड है या फिर तीनों ही क्या है, येलो है। ठीक है, यही निकालना है। तो चलिए सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं फॉर्मूला मेथड से। देखिए कैसे करेंगे। अब हमें पता है टोटल किस किस की बात हो रही है, रेड और येलो की, यही तो हो रही है। तो देखिए रेड और येलो में रेड की बात करेंगे, टोटल रेड कितनी है, फोर सी थ्री हो जाएगा, अपॉन क्या आ जाएगा यहाँ पे, ट्वेल्व सी थ्री। अब प्लस, क्योंकि और दिया हुआ है इसलिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्लस लिखेंगे, प्लस लिख दिया। सेकंड चांस में हमारे पास, सेकंड केस में क्या हो सकता है, येलो है, येलो हमारे पास कितनी है, थ्री, तो थ्री सी थ्री अपॉन आ जाएगा ट्वेल्व सी थ्री, ये हो गया। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लो तो कैसे आएगा देखिए, फोर थ्री टू बारह ग्यारह और दस, समझ में आ गया कैसे आया, प्लस थ्री टू वन और नीचे क्या आ जाएगा, ट्वेल्व, इलेवन एंड टेन, ठीक है। अब देखिए इसको यहाँ दस के बाद नौ आठ सात मत लिख देना यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या है हम दोनों केस क्या अलग अलग लेके चल रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक साथ निकाल रहे हैं। और पूछा है आपसे कि ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, तो दोनों निकालेंगे। देखिए इसको काट लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा चार तीन तीन, तीन से ये तीन गया और ये आ गया पाँच, तो एक तो हमारे पास आ गया one by fifty five plus second देखिए क्या आ जाएगा तीन चार, चार से इसको काटोगे यहाँ पे कितना बच गया दो, तो यहाँ ऊपर और तो कुछ कटने लायक है नहीं, तो ये क्या आ गया ग्यारह बाईस दो सौ बीस और ऊपर आ गया one, one by two twenty ये आ गया। अब देखिए इसको सोल्व करेंगे आगे तो हम क्या करेंगे टू ट्वेंटी का एलसीएम ले लेते हैं, टू ट्वेंटी एलसीएम आ गया, बच कितना गया पचपन को चार से गुणा करोगे तो कितना आएगा टू ट्वेंटी, इसलिए यहाँ पे क्या आ गया फोर प्लस वन, तो हमारे पास क्या आ गया five by two twenty, two two twenty है ना। अब इसको काट दीजिए, इसको काटोगे तो ये आपका क्या आ जाएगा one by forty four, one by forty four आ जाएगा और ये आपका क्या आ जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट, पहला जो आंसर है ये आपका सही हो जाएगा। समझ में आ गया कैसे किया? बस इसी तरीके से क्या है सारे हो सकते हैं। ध्यान में आपको बस यही रखना है कि अगर और दिया हुआ है तो वहाँ पे क्या होगा प्लस होगा, और अगर वहाँ पे एंड दिया गया है तो वो क्या हो जाएगा आपका वहाँ पे मल्टीप्लाई करना है आपको, बस इतना सा ध्यान रखना है और कुछ ध्यान में नहीं रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब ये क्वेश्चन जो है ये है आपका ताश से रिलेटेड, जो प्लेइंग कार्ड्स की हमने बात की थी उससे रिलेटेड है। देखिए क्या क्वेश्चन है, इसको देखेंगे ढंग से। तो देखिए सबसे पहले one card is drawn at random from a pack of fifty two cards, ठीक है, यानी कि बावन जो है पत्तों की एक ताश है, उसमें से आपको क्या निकालना है, सिर्फ एक कार्ड निकालना है। What is the probability that card drawn is either a king और ए स्पेड। अब देखिए सबसे पहले तो हमें क्या ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट चीज़ और लगा है, इसका मतलब क्या करना है, प्लस करना है। अब पूछा क्या है, आइदर ए किंग और ए स्पेड, या तो वो क्या होगा एक किंग होगा या वो स्पेड हो सकता है। तो हमें सबसे पहले इनके बारे में पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ किंग की, तो ताश में किंग कितने होते हैं, किंग की बात करूँ तो किंग कितने होते हैं फोर, और स्पेड की बात करें तो स्पेड के पत्ते कितने होते हैं थर्टीन, ठीक है। तो बस निकाल लीजिए, बहुत इजी है ये तो, एक सेकंड में आंसर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक जो करते हैं वो देख ध्यान में रखिए, क्या है मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले किंग की बात करें तो चार किंग होते हैं, तो केस क्या हो जाएगा फोर सी वन, और अपन में आ जाएगा आपका टोटल कितना होता है सैम्पल स्पेस फिफ्टी टू, बावन पत्ते है ना दे रखा है हमें।
तो ये आ गया फिफ्टी टू सी वन आ जाएगा। अब और दिया है तो प्लस करेंगे, फिर दिया हुआ है स्पेड का तो थर्टीन सी वन आ जाएगा और अपन में आ जाएगा फिफ्टी टू सी वन। अब देखिए इसको आगे लिखो, ये सी वन का तो कोई इश्यू नहीं है क्योंकि एक एक ही पत्ता निकाल रहे हैं, तो इसलिए इसको क्या करते हैं हम डायरेक्ट आप इसको देख लीजिए, कुछ कटवट रहा है क्या ये, तो इसको काट दीजिए। जैसे देखिए तेरह चौके बावन, तेरह आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे क्या आ गया चार, है ना, ये कट गया। तो हमारे पास अब देखिए क्या बच गया, हमारे पास बच गया वन बाई, अब देखिए वन सेकेंड कुछ गलत तो नहीं किया अपन ने, फोर थर्टीन और ये आ गया फोर, हाँ ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास, नहीं वन सेकेंड, इसको ऐसे थोड़ी काटेंगे भैया, वन सेकेंड है ना। देखिए केस क्या है हमारे पास, एक तो हो गया फोर बाई फिफ्टी टू आ जाएगा, प्लस आ गया आपका तेरह और ये फिफ्टी टू है ना। अब देखिए इनको इनसे निकालना है तो आप फिफ्टी टू कॉमन ले लो, दोनों में सेम है, तो क्या बच गया हमारे पास चार प्लस तेरह, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा सत्रह और ये बावन। अब आप ये देखोगे आपके पास ये आंसर आ गया ए, ये आप टिक कर दोगे, लेकिन ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन यहाँ पे रॉन्ग हो गया, गलत हो गया। इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न ये क्या है कि आपने ये जो स्पेड के तेरह पत्ते लिए हैं इसके अंदर ये किंग वाला भी तो शामिल है। अब आपने क्या किया, इस किंग के पत्ते को दो जगह जोड़ दिया, एक तो आपने जोड़ दिया किंग के साथ, एक आपने जोड़ दिया स्पेड के पत्तों के साथ, तो एक की डबल एंट्री होगी ना, इसलिए आपको क्या करना है, ये आपने जो सेवनटीन बाई फिफ्टी टू निकाला इसमें से आपको वन बाई फिफ्टी टू ये किंग वाला जो स्पेड के अंदर जो किंग है, है ना, उसको आपको माइनस करना पड़ेगा। हमें एक को एक ही बार लेना है, दो बार काउंट नहीं करना है, इसलिए इसको माइनस कर देंगे। तो कितना आ गया हमारे पास, आ गया ये सिक्सटीन बाई फिफ्टी टू। अब इसको काट दीजिए तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर बाई थर्टीन। ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, जो कि हमारा क्या है ऑप्शन नंबर सेकंड। अगर फर्स्ट वाला करते तो ये क्या हो जाता, हमारा गलत हो जाता। तो बस आपको इतना सा ध्यान रखना है, इसके अलावा कुछ नहीं है। बहुत ईजी है, आसानी से कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, two cards are drawn at random, यानी कि दो कार्ड्स आपको निकालने हैं randomly from a pack of fifty two cards. What is the probability that either both are red और बोथ आर क्वीन. अब देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि और है तो हमें प्लस तो करना ही करना है, लेकिन पूछा गया है कि बोथ आर रेड. अब रेड कितने होते हैं ताश के अंदर मैं बात करूँ तो छब्बीस पत्ते हमारे क्या होते हैं रेड, छब्बीस कार्ड रेड होते हैं, ट्वेंटी सिक्स, और फोर क्या होती है हमारे पास क्वीन। किंग या क्वीन की बात करें तो कितने होते हैं फोर, निकालने कितने हैं टू टू, है ना। तो इसको निकाल लीजिए। देखिए क्या करेंगे, ट्वेंटी सिक्स C two upon fifty two C two आ जाएगा, प्लस करना है फोर सी टू क्वीन का और अपॉन में ये फिफ्टी टू सी टू आ जाएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। अब इसको सॉल्व हम जब करेंगे तो क्या आएगा, देखिए यहाँ पे तो आ गया आपका छब्बीस इंटू पच्चीस ऊपर तो, और नीचे आ जाएगा fifty two into fifty one. समझ में आ गया कैसे आया। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट, फिर प्लस कर दीजिए, प्लस करके यहाँ पे क्या लिखेंगे फोर थ्री और ये आ गया आपका फिफ्टी टू इंटू करेंगे तो ये आ गया फिफ्टी वन। समझ में आ गया। अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए। इसको सॉल्व कर कैसे करेंगे, देखिए कोई कट रहा है क्या, छब्बीस से इसको काट देंगे, दो आ गया, इसको इससे काट दीजिए, ये आ गया तेरह चौक बावन। अब देखिए कट तो आपका ये भी रहा है, है ना, थ्री बाई सत्रह से, लेकिन इसको काटेंगे नहीं क्योंकि देखिए यहाँ भी फिफ्टी बना है, यहाँ भी फिफ्टी बना है, तो हम क्या करेंगे इसको कॉमन ले लेंगे। इसको बाहर रख लिया मैंने वन बाई फिफ्टी वन, तो इस साइड क्या बच गया, देखिए इस साइड आपका बच गया ट्वेंटी फाइव अपन में टू, एक तो ये बच गया हमारे पास, प्लस और क्या बच गया, और बच गया हमारे पास यहाँ पे थ्री बाई, अब फिफ्टी वन तो कॉमन ले लिया हमने, तो क्या बच गया थ्री बाई थर्टीन, ये बच गया। लेकिन यहाँ पे लास्ट में हमें क्या एक एक कैलकुलेशन और करनी पड़ेगी, वो क्या, यहाँ पे बात हो रही है फोर क्वीन की, और इन छब्बीस पत्तों के अंदर भी तो दो क्वीन आपकी शामिल होगी, समझ रहे हो, जैसे अभी किया था हमने स्पेड वाले में वैसे ही तो इसके अंदर है। अब ये दो क्वीन जो है ये इसके अंदर भी दोबारा शामिल होगी, तो आपको इसको माइनस करना है, तो इसको पहले से ही माइनस कर दीजिए, है ना। तो हम क्या करेंगे, टू सी टू जब लिखेंगे minus two C two fifty two C two, तो क्या आ जाएगा दो गुणे में एक और बट इसके ओपन में क्या आ जाएगा बावन और ये फिफ्टी वन, है ना। इसको काट दीजिए, ये क्या आ गया छब्बीस। तो हमारे पास अब ये वन बाई, अब इसको आप कॉमन ले रखा है हमने वन बाई इलेवन, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा वन बाई आपका बच गया ट्वेंटी सिक्स, ये बच गया आपका, ठीक है। अब इसमें देखिए आगे, अब इसको कर लीजिए कैलकुलेशन, क्या एलसीएम क्या आ गया हमारे पास ट्वेंटी सिक्स, तो बच कितना गया हमारे पास, ऊपर बच गया एक तो पच्चीस को जब गुणा करोगे तेरह से, है ना, पच्चीस को तेरह से गुणा करोगे तो ये आ गया आपका थ्री टू फाइव प्लस और क्या आ गया, देखिए यहाँ पे तेरह दो और दो को तीन से करेंगे तो छः प्लस यहाँ पे क्या है छब्बीस का छब्बीस है, तो ऊपर जो माइनस यहाँ पे क्या है प्लस नहीं करना है, अभी हमें क्या करना है माइनस करना है वन, ये आ गया, ठीक है। और इसके साथ बाहर वन बाई फिफ्टी वन तो है ही। अब देखिए अब इसको जोड़ दीजिए, देखिए कितना हो गया, ये हो गया हमारे पास ये हो गया हमारे पास, देखिए 325 और 6 331 में से एक गया, कितना बच गया? 330, है ना, 330 बच गया। तो ये 330 और अपन में हमारे पास क्या है 26, और मल्टीप्लाई में हमारे क्या है पास वन बाई फिफ्टी वन, यही तो है। अब इसको सॉल्व कर दीजिए। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखिए काट के कुछ कट रहा है क्या? बिल्कुल कट रहा है। देखिए सबसे पहले इस 330 को इसको काटे अगर हम 3 से, तो यहाँ क्या आ गया 110 और ये हो गया 17, 17 तो इक्यावन है ना। अब ये 26 है तो तेरह दून छब्बीस और 110 है जो यहाँ पर क्या आ जाएगा 51। अब ऊपर तो क्या बच गया 51 और नीचे क्या, क्या बच गया सेवनटीन इंटू थर्टीन। देखिए क्या बच गया हमारे पास, ऊपर तो बच गया हमारे पास 55 और नीचे बच गया थर्टीन मल्टीप्लाई सेवनटीन, तेरह बाई सत्रह यही बच गया। अब इसको सॉल्व कर लीजिए तो क्या आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास 55 और अपन में आ जाएगा टू टू वन, दो सौ इक्कीस, ठीक है, पचपन बाई दो सौ इक्कीस आ गया। तो आपका फाइनल आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, देखिए इसमें से कोई है क्या, सी वाला, सी वाला आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो समझ में आ गया, बहुत इजी है, आसानी से कर सकते हो, ठीक है। तो बस आपको ध्यान रखने वाली बात जो क्या है, ये माइनस करने की, अगर कोई पत्ता दो बार रिपीट हो रहा है तो आपको उसको क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अब देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है, मैं आपको यही सलाह दूंगा कि अगर ऐसा क्वेश्चन पहली बात तो पूछते नहीं एग्जाम में, अगर पूछे तो आप इन क्वेश्चन को क्या करना है, स्किप करना है, ठीक है, स्किप करना है। अब स्किप करने का मतलब ये नहीं है कि मैं आपको करवाऊंगा नहीं, करवाऊंगा अभी आपको बताऊंगा, लेकिन आपको स्किप क्यों करना है ये भी बता देता हूँ, क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग होता है, थोड़ा सा इसमें समय लगता है। तो आप इसको क्या करिए, आप इसको मार्क फॉर रिव्यू रख लीजिए, मार्क फॉर रिव्यू रख लीजिए इसको, और लास्ट में अगर आपके पास टाइम हो तब इस क्वेश्चन को ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है क्वेश्चन नहीं होगा। लेकिन इसमें देखिए ध्यान देने वाली चीज़ क्या है, इसको ध्यान से देखिए, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं ढंग से, क्या दिया गया है। ए मैजिशियन, एक कोई जादूगर है, hold one six sided die, one six sided die in his left hand and two in his right, यानी कि उसने क्या है, उसके लेफ्ट हैंड में एक डाई है और राइट हैंड के अंदर क्या है, दो डाई है। समझ में आ गया, यानी कि क्या है, वन से लेके सिक्स के ऊपर जिसके बने होते हैं पास से, जिसने हमने बात की थी स्टार्टिंग में, वो वाली चीज़ है। What is the probability that number on the dice In his left hand is greater than the sum of dice in right hand. तो ये क्या कह रहा है कि कितनी Probability है, कितनी संभावना है कि उसके लेफ्ट हैंड में जो डाई है, यानी कि ये सिंगल डाई जो है, इसके नंबर जो है ये राइट हैंड वाली दोनों डाई को मिला के भी अगर करें तो उससे ज़्यादा हो, यानी कि ये ज़्यादा होनी चाहिए। तो इस कंडीशन में देखिए क्या हो सकता है, दो चीज़ें हो सकती है, क्या क्या। अब हम देखें कि मिनिमम कितना हो सकता है, तो देखिए राइट हैंड की जो बात करें तो इसके अंदर क्या हो सकता है, कम से कम हम मान के चलते हैं कि दोनों जो डाइस है उनके ऊपर एक एक नंबर है, एक एक नंबर है तो कितने हो गए, दो। अब लेफ्ट हैंड की बात करें तो यहाँ पे स्टार्ट कितने से करना है हमें, तीन से। उसका रीज़न क्योंकि इसने दे ही रखा है कि हमें क्या करना है, लेफ्ट हैंड की जो डाई है उसको ज़्यादा रखना है इसके टोटल से किसके, जो राइट हैंड में है। तो अगर दो कर दिया आपने यहाँ तब तो बराबर हो जाएगा, तो हमें यहाँ क्या करना है, कम से कम तीन, यानी कि ये तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है और छः भी हो सकता है, लेकिन दो से कम, तीन से कम नहीं हो सकता, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को करते कैसे, ये जनरल कंसेप्ट था, इसका आपको पता होना चाहिए। अब देखिए बात करते हैं, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, मान लीजिए ये उसका राइट हैंड है, ये टोटल हो गया सम, ये लेफ्ट हैंड की बात कर रहे हैं और ये हम बात कर रहे हैं केसेस की कि टोटल केस कितने हैं। अब देखिए इनको कैसे निकालेंगे। सबसे पहले तो देखिए सम की बात करें, मान लेते हैं कि उसके राइट हैंड में जो है उसका टोटल कितना है, दो है। अब दो कब होंगे, कम से कम दो ही होंगे, दो से कम तो हो ही नहीं सकते क्योंकि डाइस के ऊपर क्या है, जीरो तो कभी होता ही नहीं, वन तो एटलीस्ट होगा ही होगा। तो ये हो गया वन और वन, यानी कि वन वन होगा दोनों डाइस पे, तो टोटल कितना हो गया दो। और लेफ्ट हैंड की अगर बात करें उसके ऊपर तो इससे ज़्यादा रखना है तो ज़्यादा कितना हो सकता है, हो सकता है तीन हो, चार हो, पाँच हो या फिर छः हो, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए अब हमें क्या निकालना है, इससे टोटल केस निकालना है। अब केस कैसे निकालना है, एक तो देखिए कि चांसेस क्या है, यानी कि लेफ्ट हैंड के अंदर क्या क्या हो सकते हैं, तो नंबर काउंट कर लीजिए आप, वन टू थ्री फोर, चार केस ये हो गए, तो चार ये हो सकता है। और यहाँ पे टोटल राइट हैंड के अंदर पेयर कितने बन रहे हैं, टोटल जोड़े कितने बन रहे हैं, उसको आपको मल्टीप्लाई कर देना है, तो टोटल कितना हो गया चार। अब देखिए सेकंड इसी टाइप से अगर मान लीजिए सम तीन है तो सम तीन कब होगा, या तो दो और एक हो, ठीक है, और या फिर क्या हो, यहाँ पे वन और टू हो, समझ गए। यानी कि या तो हो सकता है फर्स्ट टाइम में पहले दो हो, फिर हो, फिर फर्स्ट में एक और सेकंड में दो हो, तो ये दो कैसे हो सकते हैं। अब यहाँ तीन है तो इसका सम हमें ज़्यादा रखना है, तो यहाँ क्या आएगा, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आ सकता है। तो केस कितने हो जाएंगे टोटल थ्री, और मल्टीप्लाई कर देंगे टोटल पेयर कितने हैं स्टार्टिंग में दो, दो से, तो ये हमारा हो गया छः। थर्ड कंडीशन देखिए, अगर मान लीजिए यहाँ पे चार है, ठीक है, थर्ड कंडीशन क्या है, चार है, तो चार कब हो सकते हैं, या तो मान लीजिए यहाँ पे क्या हो, वन बाई थ्री हो, वन और थ्री यानी कि एक और तीन हो, या फिर तीन और एक हो सकता है, या फिर मान लीजिए दो और दो भी हो सकता है, है ना। यानी कि एक और तीन हो सकता है डाइस पे दोनों पे, या फिर एक पे तीन दूसरे पे एक, या दोनों पे दो दो होके तीन के तीन पॉसिबिलिटी बनती है। चार, और इसमें हमें क्या है, इससे ज़्यादा रखना है तो क्या होगा, पाँच और छः दो चांस बनते हैं। अब देखिए इसको करेंगे तो हमारे पास क्या है, लेफ्ट हैंड में दो चांस बन रहे हैं और पेयर कितने बन रहे हैं हमारे पास, तीन, वन टू और थ्री, तो ये थ्री, तो टोटल हमारे पास केस कितने आ गए, छः। अब देखिए नेक्स्ट क्या हो सकता है, फाइव अगर हो सम, उस केस में क्या होगा, फाइव कब कब हो सकता है, या तो दो और तीन हो, या तीन और दो हो, या फिर मान लेते हैं कि कितना हो, फोर और वन हो, या फिर वन और फोर हो। तो एक दो तीन चार फोर पेयर बन गए। यहाँ पे अगर बात करें तो क्या हो सकता है, छः हो सकता है, पाँच से ज़्यादा। तो यहाँ पे टोटल वन बच गया हमारे पास लेफ्ट हैंड में, और पेयर कितने बन रहे हैं हमारे पास, चार, तो ये क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया सबके। अब देखिए इससे ज़्यादा हम यहाँ छः नहीं कर सकते, करने को यहाँ पे तो तीन और तीन छः हो जाएंगे, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में तो उसके पास एक ही हाथ में डाई एक ही है और उसके ऊपर सात हो नहीं सकते, इसलिए क्या है हमारा ये वाला केस तो नेक्स्ट जो है बन ही नहीं सकता। चार बनेंगे, हमने बना लिए। अब देखिए आप क्या कीजिए, इन सबको जोड़ दीजिए। टोटल पॉसिबल केस कितने हो गए हमारे पास, चार और छः दस, चार और छः दस, दस और दस कितने हो गए, बीस। ये हो गया हमारे पास, यानी कि टोटल केस कितने हो सकते हैं, बीस। तो आप क्या कीजिए, इस बीस को लिख लीजिए यहाँ पे, आपने लिख लिया ये बीस, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, डाइस कितनी है टोटल, तीन। टोटल अगर हम देखें सैम्पल स्पेस कितना है, टोटल हमारे पास तीन डाइस है और तीनों के ऊपर क्या है, छः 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 मैक्सिमम यही तो है। तो आप इसको अपन में लिख दीजिए six into six into six. अब इसको कैलकुलेट कर लीजिए, दस दून बीस, तीन, पाँच दून दस और ये फिर तीन, तो क्या आ गया हमारे पास, फाइव बाई तीन तीन नौ, नौ छः अठारह, नहीं नौ छः चौपन है ना, फाइव बाई फिफ्टी फोर। तो ये आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब देखिए कौन सा सही है इनमें, देखा जाए तो कौन सा आंसर हमारा सही हो जाएगा, five by fifty two, five by fifty four, sorry fifty four आ गया हमारे पास सेकंड। तो सेकंड वाला आंसर जो है हमारा वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस प्रकार हो तो सकता है ये क्वेश्चन आराम से, लेकिन क्या है थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि ये क्वेश्चन को पहले आप स्किप करने की कोशिश करें, बाकी कर सकते हो और थोड़ा बहुत अगर ट्राई करोगे तो स्पीड भी बन जाएगी। फिर देखिए नेक्स्ट बात करते हैं, अगला देखिए क्या है question, a pack contain four blue Two red and three black pens. If two pens are drawn from the pack at random, not replaced, replace नहीं कर रहे हम, and one another pen is drawn, ठीक है। What is the probability drawing two blue pens and one black pen. अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, अब वो चेंज क्या है उसको ढंग से समझिए। अब उसने हमें क्या कहा है कि चेंज किसमें है, वो कह रहा है कि उसने स्टार्टिंग में क्या निकाले, दो पेन निकाले। अब आपको बताना है कि क्या पॉसिबिलिटी है कि वो क्या हो, ब्लू हो। फिर उसके बाद उसने एक पेन दोबारा निकाला, एक पेन दोबारा निकाला, अब वो क्या है, ब्लैक है, इसकी पॉसिबिलिटी हमें बतानी है। तो देखिए केस क्या बनेगा, स्टार्टिंग में हम बात करें अगर ब्लू पेन की, तो ब्लू वाले हमारे पास टोटल कितने हैं, फोर, और निकाल कितने रहे, दो, तो फोर सी टू हो जाएगा। और टोटल सैम्पल स्पेस कितना हो गया, चार प्लस दो छः और तीन नौ, तो यहाँ पे आ गया नाइन सी टू। समझ में आ गया नाइन सी टू। अब देखिए एंड दिया हुआ है यहाँ पे, एंड दिया हुआ तो क्या लगाएंगे, मल्टीप्लाई करेंगे किससे, वन ब्लैक पेन है तो ये क्या हो जाएगा, वन सी वन हो जाएगा, नहीं वन थोड़ी, ब्लैक पेन अपने पास टोटल कितने हैं, तीन, तो ये क्या हो जाएगा थ्री सी वन, टोटल तीन है ना, तो थ्री सी वन हो जाएगा। और अपॉन में इसके, अब देखिए यहाँ पे क्या है, बहुत सारे बच्चे गलत कर देते हैं। अब तक हम जो कर रहे थे उसमें हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर भी नाइन लिख रहे थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है क्योंकि इसने कंडीशन दे दी है कि पहले उसने निकाले फिर उसको रिप्लेस नहीं किया, ठीक है, और फिर दोबारा से एक निकाला। तो अब देखिए आपने इस नौ में से दो निकाल लिए पहले ही, तो पीछे कितने बच गए, सात। तो यहाँ पे टोटल सैंपल स्पेस हमारा जो आएगा वो सेवन सी वन आएगा, ना कि नाइन सी टू। बस इतना सा ध्यान रखना है, नहीं तो ये आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो देखिए अब इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा फोर इंटू थ्री, अपन में आ जाएगा नाइन इंटू एट, मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाई सेवन, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। फोर को इससे काटेंगे तो क्या आ जाएगा दो, इसको थ्री से काट दीजिए थ्री, अब इस थ्री को इससे काट दीजिए तो सात और दो कितना हो गया चौदह। हमारे पास फाइनल आंसर जो क्या आ गया वन बाई फोर्टीन, ये आपका आ जाएगा आंसर। अगर आपने यहाँ पे दोनों जगह पे टोटल सैम्पल स्पेस जो है इसको इसको भी नाइन मान लिया तो ये आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ई वाला जो लास्ट ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। तो इस प्रकार आप इसको भी क्या है आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन ये आपके कंप्लीट है, बस इसी लेवल के क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। डाइस वाला भी हो गया आपका, जो है Cards वाला भी हो गया, और प्लस आपका जो है Balls वाला भी हो गया। इससे अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बनता। अब इनकी आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, आप आराम से कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन जो है मुश्किल से मैंने आपको पहले ही बता दिया कि दो से तीन सेकंड का होता है, आप इसको आसानी से कर सकते हैं। ओके, तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा। धन्यवाद। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।